हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज मैं एक नई ट्रिक के साथ बनाने वाली हूँ। देखिए इस तरीके से ब्लैंकेट बना सकते हैं आप, डोर मैट बना सकते हैं। इसे बिना सिलाई बिना क्रोशिए के मैंने बनाया है। सिर्फ आपको इन चीज़ों को बनाने के लिए ज़रूरत है एक जो हमारे घरों में पेचकस होता है, मिल जाता है नॉर्मली हर घर में होता है, उसी से मैंने नई ट्रिक से इसे बनाया है। देखिए ब्लैंकेट बना सकते हैं, कुशन कवर्स बना सकते हैं, आप डोर मैट बना सकते हैं। तो इससे आप बहुत सारी चीज़ें बना सकते हैं इस नई ट्रिक को यूज़ करके। तो चलिए बिना डिले के हम आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए इसे बनाने के लिए हमें क्या चाहिए, इस तरीके से ऊन के छोटे-छोटे मैंने पीसेस लिए हैं और एक चाहिए स्वेटर सिलने वाली हमें सुई और एक चाहिए हमें देखिए इस तरीके का पेचकस हो आपके पास कोई भी घर में। सबसे पहले हमें क्या करना है, हम ऊन को ले लेंगे और इस तरीके से हमें ऊन को इसके चारों तरफ लपेटना है। देखिए तो कम से कम आपको 25 बार इसके चारों तरफ लपेटना है। लपेटने के बाद यहाँ से हम इसे कट कर लेंगे और यहाँ से हम इसमें सुई में इसे डाल लेंगे। देखिए धागे को सुई में डालने के बाद हमें क्या करना है, किसी भी एक कॉर्नर से देखिए इस तरीके से सुई को अंदर डालना है और इसमें आपको नॉट लगा लेनी है। तो देखिए बहुत अच्छे से मैंने एक बार नॉट लगा ली, एक बार और, तो बहुत अच्छे से टाइटली मैं इस पर नॉट लगा लूँगी। देखिए अब हमें क्या करना है, बिल्कुल इसके पैरेलल साइड जहाँ पे नॉट लगी है बिल्कुल उसके सीध में आपको दूसरी तरफ एक और नॉट लगानी है। सेम ऐसे ही देखिए धागे को बीच में से निकालते हुए हम इसे अच्छे से टाई कर लेंगे। तो दो बार देखिए इस तरीके से मैंने इसे अच्छे से टाई कर लिया और सुई से धागे को इस तरीके से देखिए अच्छे से नॉट लगा लिया। तो बिल्कुल अच्छे से पक्का करने के बाद अब हमें क्या करना है, अब हम इसे बाहर की तरफ निकाल लेंगे। देखिए कितनी सारी नॉट लगा ली मैंने, पक्का कर लिया बिल्कुल। धागे को मैंने कट कर लिया। अब इसे हम यहाँ से बाहर निकाल लेंगे। तो देखिए इस तरीके से एक पत्ती सी बन गई। ऐसे ही मैं और पत्तियाँ बना लेती हूँ, फिर मैं आपको बताऊँगी उससे आगे हमें क्या करना है। तो देखिए इस सेम तरीके से मैंने और भी पत्तियाँ इसमें बना ली हैं छोटी-छोटी। अब हम इन्हें आपस में जॉइन करेंगे। तो सेम सुई में मैंने धागा डाल लिया और यहाँ से हमें एक-एक करके इन पत्तियों को इस तरीके से इसके अंदर डालना है। तो पांचों को इकट्ठे मैं इसी धागे में अंदर की तरफ पिरो लूँगी। ये देखिए दो, और ये सारी भी हमें इसी तरीके से डालनी है। बाकी की दो भी डाल लेती हूँ, फिर मैं आपको बताती हूँ आगे क्या करना है। देखिए फोर और फाइव, तो इन्हें जोड़ के हम बहुत ही प्यारा सा पहले फ्लावर बनाने वाले हैं। देखिए तो ये मैंने डाल ली। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे हम इसे नॉट लगा लेंगे।
तो अच्छे से टाइट करते हुए आपको नॉट लगा लेनी है। तो देखिए कितना प्यारा सा हमारा फ्लावर बन के रेडी हो गया। तो आप चाहें तो इस फ्लावर को एज it is use कर सकते हैं, नहीं तो इसके बीच में मैं एक बीड लगाने वाली हूँ ताकि ये थोड़ा और अच्छा लगे। आप चाहें तो इसे एज it is इस फ्लावर को यूज़ कर सकते हैं। अब मैं इसके बीच में लगाऊँगी एक बीड। तो ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो आप लगा सकते हैं, नहीं तो इस फ्लावर को एज it is भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये मैंने निकाल दी बीच में से सेंटर में से नीडल और यहाँ पे मैं एक मोती लगाने वाली हूँ। तो इस तरीके से देखिए मैंने मोती ले लिया और इसे इसके बीच में लग, निकालते हुए हम मोती को लगा लेंगे। अब हम धागे को कट कर लेंगे। तो देखिए फ्लावर रेडी हो गया। बस इसी तरीके से मैं अलग अलग जो मेरे पास बचे कुछ ऊन है उससे मैं और फ्लावर्स रेडी कर लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए तो मैंने कितने सारे फ्लावर्स इस तरीके से रेडी कर लिए हैं और ये फ्लावर्स देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं। ये देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ बने और कितने प्यारे लग रहे हैं। तो सिर्फ एक पेचकस की मदद से देखिए मैंने कितने सुंदर फ्लावर्स बना लिए। अब मैं आपको बताती हूँ कि इन्हें जॉइन कैसे करना है। तो सिंपल सुई और धागा ले रही हूँ मैं इन्हें जॉइन करने के लिए। धागे को मैंने डबल करके डाला हुआ है ताकि अच्छे से पक्के से हमारे अटैच हो जाएं। तो देखिए इन्हें इस तरीके से बिल्कुल अच्छे से बीच में से निकालते हुए आपको अच्छे से इन्हें टाई करना है। तो सारे फ्लावर्स को हम इसी तरीके से अच्छे से बिल्कुल पक्के से एक दूसरे के साथ जॉइन कर लेंगे। तो आप कुछ भी बनाना चाहते हैं, शॉल बना रहे हैं, स्वेटर बना रहे हैं, मफलर बना रहे हैं, तो आपको इसी तरीके से उन्हें आपस में फ्लावर्स को जॉइन करना है। कम्बल ब्लैंकेट बना रहे हैं तो सारे जितने भी फ्लावर्स हैं इस तरीके से आपको जॉइन करते रहना है और जितना बड़ा आप ब्लैंकेट बनाना चाहते हैं या फ्लोर मैट बनाना चाहते हैं इस तरीके से आप बना सकते हैं। तो मैं आपको जॉइन करके दिखाती हूँ। देखिए फ्लावर्स की जॉइन करने के बाद किस तरीके से लगेंगे। देखिए फिर इस तरीके से देखिए बीच में जहाँ पे स्पेस मिलता है वहाँ पे इस तरीके से फ्लावर को डालते हुए देखिए आपको इस तरीके से लगाना है। देखिए जहाँ पे बिल्कुल ये सेट बैठता है पत्तियों के बीच में, ये देखिए इस तरीके से। बस टाई आपको अच्छे से करना है ताकि वॉश करते हुए बिल्कुल भी ख़राब ना हो। तो बिल्कुल अच्छे से पक्के से आपको इसे टाई करना है आपस में।
ये देखिए इस तरीके से। तो बस ज्वाइन करते रहिए, ब्लैंकेट बनाना चाहते हैं ब्लैंकेट के साइज़ का, कुशन कवर जो भी आप मैट बनाना चाहते हैं उस तरीके से देखिए कितने अच्छे से बिल्कुल ज्वाइन हो रहे हैं। बस इसी तरीके से हम इसे पूरा ज्वाइन करते रहेंगे और जितना भी आप बड़ा बनाना चाहें अपने हिसाब से इसे बना सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, तो मैंने इस तरीके से देखिए सारे फ्लावर्स को ज्वाइन कर लिया। तो बहुत अच्छी थिकनेस का बनता है, बहुत सॉफ्ट बनता है और ये बहुत अच्छे इस तरीके से देखिए हमारे डिज़ाइन बनता है। तो इसी तरीके से देखिए आप भी फ्लावर्स को जोड़ सकते हैं। देखिए बैक साइड से बिल्कुल फिनिशिंग से बनाता बनता है और बनाने में देखिए बहुत ही आसान है। तो इसी तरीके से देखिए इसमें आप ज्वाइन करके और इसे बड़े साइज़ का ब्लैंकेट बनाना चाहते हैं, किसी भी साइज़ का इसे बना सकते हैं देखिए, और बहुत ही प्यारा इसका डिज़ाइन लगता है देखिए मल्टी कलर में। तो चलिए मैं दिखाती हूँ आपको इससे आप क्या-क्या बना सकते हैं। देखिए इस तरीके से बड़े साइज़ का आप ब्लैंकेट बना सकते हैं ओढ़ने के लिए, बिछाने के लिए। इस तरीके से आप मैट बना सकते हैं सर्दियों में woolen का नीचे बिछाने के लिए। पिल्लो का, का कवर बना सकते हैं देखिए फ्लावर्स को जॉइन करके, और मफलर बना सकते हैं सर्दियों के लिए। देखिए बहुत ही प्यारा डिज़ाइन लगता है मफलर का। और ये देखिए मैंने स्क्वायर में पिलो कवर का डिज़ाइन दिखा रही हूँ आपको, इस तरीके से बना सकते हैं। इस तरीके से ब्लैंकेट बना सकते हैं ओढ़ने के लिए, बिछाने के लिए। ये देखिए इस तरीके से आप मैट बना सकते हैं। तो आप कुछ भी बना सकते हैं देखिए इस तरीके से। और बनाना भी बहुत आसान है, बस फ्लावर्स को जोड़ते हुए आपको इसे बनाना है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। जल्दी मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Thank you.